हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Quicker Study में। मैं कमल बिष्ट। इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों आपको यहाँ पर देखिए ऊष्मगतिकी का एक महत्वपूर्ण यहाँ पर टॉपिक कराऊंगा दोस्तों। इसमें आपको मिलेगा प्रथम नियम दोस्तों ऊष्मगतिकी का, अर्थात First Law of Thermodynamics यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आप। तो आराम से आप वीडियो को देखिएगा शुरू से लेकर आखिर तक, और हमेशा के लिए दोस्तों आपका ये पुख्ता हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, पहले आपको ऊष्मगतिकी का मतलब पता होना चाहिए। यहाँ पर दो तीन चीज़ें आती हैं, पहला ऊष्मगतिकी, फिर आपका ऊष्मा, फिर आते हैं हम प्रथम लॉ में। तो पहले बात करते हैं ऊष्मगतिकी की। देखिए दोस्तों, ऊष्मगतिकी मतलब क्या होता है आपका, Thermodynamics जो आपकी होती है, यह विज्ञान की वह शाखा है दोस्तों जहां पर आप ऊष्मा का अध्ययन करते हैं। ऊष्मा का अध्ययन करेंगे अर्थात ऊष्मा के बारे में दोस्तों आप पढ़ेंगे, उसके गुणों के बारे में, उसके परिवर्तन के बारे में आप पढ़ेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों, ये आपका ऊष्मगतिकी हो गया। जैसे आपका यांत्रिकी होता है वैसे आपका प्रकाशिकी होता है, प्रकाश का अध्ययन वाला। तो इस प्रकार से दोस्तों आपका ये ऊष्मगतिकी है। अब देखिए बात करते हैं ऊष्मा की, अर्थात हीट की। दोस्तों हीट क्या होती है, इसका संकेत दोस्तों पहले आपको बता दें, कैपिटल क्यू आपका होता है। अब देखिए ऊष्मा क्या होती है दोस्तों, ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है, अर्थात आपने ऊर्जा का संरक्षण का नियम पढ़ा होगा दोस्तों, एनर्जी का कंजर्वेशन का लॉ पढ़ा होगा कि ऊर्जा का न तो विनाश होता है और न ही आपकी उत्पत्ति होती है। तो इसका मतलब ऊर्जा क्या है, केवल परिवर्तित होती है। तो ऊर्जा का ही एक फॉर्म दोस्तों आपका ऊष्मा भी है। तो आप कह सकते हैं कि ऊर्जा जो है ऊष्मा के ही फॉर्म में यहाँ पर कन्वर्ट हो रही है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, जिन गुणों से किसी पदार्थ के ठंडे या गर्म होने का पता चलता है तो उसी को आप ऊष्मा कहेंगे। यदि आपको डिफाइन करने को आ गया, यदि आपको परिभाषा लिखने को आ गई, तो आप कह देंगे कि जिस गुण के कारण, पदार्थ के जिस भी गुण के कारण ये पता लगता है कि वो ठंडा है या गर्म है, अर्थात ताप किस प्रकार का है, तो उसी तापांतर का पता लगाने वाले गुण को दोस्तों हम बोलते हैं ऊष्मा। तो ये आपका यहाँ पर हो गया। मान लीजिए कोई गर्म पदार्थ है तो आप कहते हैं इसका, इसकी ऊष्मा ज़्यादा है, या ठंडा है तो आप कहते हैं ऊष्मा कम है। तो यही आपका दोस्तों ऊष्मा होती है, हीट होती है। अब बात करते हैं दोस्तों मात्रक की। बहुत बार बहुत बार आपका मात्रक आता है। आपने देखा दोस्तों ऊष्मा ऊर्जा का ही एक रूप है, और ऊर्जा का मात्रक आपको पता होगा, एनर्जी का मात्रक क्या होता है, जूल होता है। तो मैक्सिमम दोस्तों आपका जो यूनिट, अ, मानी जाती है ऊष्मा की वो जूल ही होती है। कभी कभार दोस्तों कैलोरी में भी ये माप लिया जाता है, तो ज़्यादातर आपका जूल ही होगा। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब बात करते हैं दोस्तों ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम, अर्थात First Law of Thermodynamics. इसे दोस्तों यहाँ पर देखिए ऊर्जा संरक्षण का नियम भी कहा जाता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर केवल ये ऊर्जा के संरक्षण पर ही आधारित है। आप देखिए, आप देखेंगे ध्यानपूर्वक और हमेशा के लिए दोस्तों आपको याद रहेगा। देखिए पहले हम थ्योरेटिकली पढ़ते हैं, उसके बाद प्रूफ करेंगे दोस्तों। जब किसी निकाय को ऊष्मा दी जाती है तो निकाय द्वारा अवशोषित ऊष्मा, अर्थात जो जब कोई आपने मा-, मान लीजिए दोस्तों आपने निकाय को, निकाय मतलब आपका ठोस, द्रव या फिर आपका गैस, तो तीनों के लिए आपका होता है। तो तीनों में कुछ भी आपका दोस्तों हो सकता है। एक आपने निकाय लिया, आपने सिस्टम लिया, उसको आपने ऊष्मा दी, आपने हीट दी, तो देखिए निकाय के द्वारा जो आपका ऊर्जा की, ऊष्मा की, अ, शोषण होगा अर्थात एब्जॉर्प्शन होगा, वो क्या होगा दोस्तों, निकाय में आई ऊष्मा में वृद्धि, वृद्धि कितनी आएगी वो आपको अभी बताएंगे, इसको आप यहाँ ध्यान मत दीजिए अभी। तो निकाय में आई हुई वृद्धि ऊष्मा में और निकाय द्वारा किया गया कार्य, के योग के बराबर होता है। अर्थात आप ध्यान देंगे पहला पॉइंट ये, दूसरा पॉइंट ए। अर्थात दोस्तों यहाँ पर देखिए जो भी आपने हीट दी, अब देखिए आपको फिगर के माध्यम से यहाँ पर समझाते हैं। मान लीजिए आपने पहला कोई एक सिस्टम लिया, निकाय आपने लिया दोस्तों, ये निकाय आपका कुछ भी हो सकता है, आपको बता दिया था ठोस द्रव या गैस आपका हो सकता है। तो आपने निकाय लिया, अब इसकी ऊर्जा मान लीजिए दोस्तों आपका शुरू में यू यू वन है, यू वन आपकी ऊर्जा है। अब मान लीजिए आपने क्यू हीट दी, आपने क्यू यहाँ पर हीट दे दी, तो इससे क्या होगा, ये निकाय दोस्तों आपका निकाय की जो नए निकाय की ऊर्जा है वो आपकी मान लीजिए यू टू में कन्वर्ट हो गई। देखिए निकाय आपका वही है, आपका एस वन था तो यहाँ भी आपका एस वन ही है, लेकिन आपकी ऊर्जा दोस्तों बदल गई। और यहाँ पर देखिए दोस्तों जो आपका ऊर्जा कहाँ कहाँ पर खर्च हुई, पहला दोस्तों आपका बदलने में खर्च हुई और दूसरा आपका जो निकाय के अंदर कार्य हुआ, जो भी दोस्तों हलचल हुई है उसमें जो कार्य हुआ है वो आपका डब्ल्यू आप मान लीजिए यहाँ पर, तो डब्ल्यू दोस्तों उसमें खर्च हुआ है। तो देखिए दो स्थानों पर जब आपने क्यू दिया तो क्यू कहाँ पर खर्च हुआ, एक तो बढ़ाने में हीट को, अर्थात यू वन से लेकर आपका यू टू में पहुंच गया, क्योंकि आपका दोस्तों यू टू ग्रेटर होगा यू वन से। और वैसे ही आपका डब्ल्यू यहाँ पर जो कार्य हुआ अंदर निकाय में तो उसमें खर्च हुआ, तो आप कह सकते हैं क्यू आपका दो भागों में खर्च हुआ। अब देखिए यहाँ से आपको निकाल के बताते हैं प्रूफ कैसे करेंगे आप। पहले निकाय में दोस्तों आपने यहाँ पर एस वन आपका पहला निकाय था, उसकी एनर्जी आपकी यू वन थी, आपने इसमें क्यू हीट दी, तो क्यू हीट देने के बाद दोस्तों ये बदल गया, एस वन निकाय आपका वही रहा लेकिन आपका एनर्जी यू टू हो गई, प्लस आपका दोस्तों कार्य में खर्च हुआ। तो ये आपको यहाँ पर इतना याद रखना, आप फिगर के माध्यम से भी याद रख सकते हैं दोस्तों। अब इससे क्या होगा, इनको आप हटा दीजिए क्योंकि आपको समझाने के लिए बताया था। यू वन प्लस क्यू बराबर यू टू प्लस डब्ल्यू, तो यहाँ से आप दोस्तों निकालेंगे तो U two minus U one बराबर आपका क्यू प्लस माइनस डब्ल्यू। तो ये आपका दोस्तों आ गया U two minus U one, आप कह सकते हैं डेल्टा दोस्तों। डेल्टा का मतलब आपका छोटा सा जो आपका अंतर होता है, जो आपका ऊर्जा का अंतर है उसे आप डेल्टा से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, और यू बराबर आपका दोस्तों क्यू माइनस डब्ल्यू। तो यही दोस्तों आपका प्रथम लॉ कहता है। यदि आप चाहें दोस्तों इसको आप लिख सकते हैं क्यू बराबर डेल्टा यू प्लस डब्ल्यू। तो आपका दोस्तों इस वाले फॉर्म में ज़्यादातर होता है, तो आप दोनों में से किसी भी फॉर्म में लिखेंगे तो आपका आराम से आप निकाल लेंगे। तो दोस्तों आपने यहाँ पर देखिए जो आपने क्यू हीट दी थी वो आपकी ऊर्जा परिवर्तन में प्लस निकाय में कार्य में आपकी व्यय हुई, तो ये आपको यहाँ पर प्रूफ होता है। तो ये था दोस्तों आपका ऊष्मगतिकी का प्रथम नियम। उम्मीद आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको दोस्तों यहाँ पर अच्छा लगा हो तो आप जरूर शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा दोस्तों हमारी वीडियो को प्रथम पाने के लिए, क्योंकि आपको दोस्तों नई नई वीडियो मिलती रहती है यहाँ पर। ओके, thanks, जय हिंद, जय भारत।